बिग बॉस सीजन 13 को लेकर एक बात तो आप सब जानते हैं पारस शाबड़ा के साथ अपने रिलेशन को लेकर काफी ज्यादा चर्चा में हैं माहिरा शर्मा माहिरा को सही रास्ता दिखाने की कोशिश हाना कि सलमान खान ने भी की लेकिन माहिरा समझने के लिए तैयार ही नहीं है पारस के साथ अब तक उनका दोस्ती वाला प्यार देखने में आ रहा है लेकिन जब जब कोई सेलिब्रिटी गेस्ट आकर माहिरा को आईना दिखाता है शिल्पा शिंदे को बड़ा ही मज़ा आता है रोहित शेची भी जब घर में आये थे उन्होंने माहिरा से कहा कि जब मैं यहां पर बैचा हूँ तो इतना ज्यादा जुबान चलाने की क्या जरूरत है और अब बिग बॉस सीजन ग्यारा की विनर शिल्पा शिंदे ने भी कुछ ऐसा ही कर दिया है जैसा कि आप सब जानते हैं हीना खान घर में आई थी घर में आने के बाद हीना खान ने माहिरा को कहा थोड़ा सा लिमिट में रहो हीना ने माहिरा को बहुत ज्यादा मनमानी करने नहीं दी और इन सब के बाद शिल्पा शिंदे को आया है काफी ज्यादा मसा जो माहिरा शर्मा के लिए बन गया है सजा शिल्पा शिंदे का एक इंटर्वी हुआ जिसमें शिल्पा ने हीना खान की तारीफ की और कहा जिस अंदाज में हीना ने माहिरा को सबक सिखाया है उससे मुझे बहुत ही ज्यादा मज़ा आया है माहिरा शर्मा के मसलों पर शिल्पा कहती है हिना ने असल में माहिरा के मसले को मसल कर रख दिया जिस तरह से उसने सीधे शब्दों में माहिरा को समझाया कि आपको अपने लिए एक स्टैंग देना होगा हिना की इस बात से मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ वैसे भी माहिरा को सबक सिखाना काफी ज्यादा जरूरी था वेल वेल ये तो काफी ज्यादा ही खुश कर देने वाली बात शिल्पा शिंदे ने कह दी for the very first time हिना खान के कुछ करने से शिल्पा खुश हुई है और शिल्पा खुश हो रही है क्योंकि माहिरा की क्लास इस तरह से लगाई जा रही है नेक्स्ट नाइन न्यूस से मेगा की रिपोर्ट